हे गाइस सभी को ऋतु का नमस्कार। Friends अपने एक वीडियो में मैंने शेयर किया था कि हम घर पे क्या क्या सब्ज़ियाँ लगाएँ। तो अपडेट्स मैं दे नहीं पाई, आज मैं आपको अपडेट्स भी देती हूँ क्योंकि आज हमको देना था पानी, लेकिन नल जो है, लाइट जो है वो हमारे इस समय नहीं है। तो ये देखिए, चार पाँच बीज मैंने लगाए थे तोरई के, और ये तोरई गिलकी के लगाए थे, सॉरी spongegourd जिसको हम बोलते हैं। तो ये बेलें जो है ये काफ़ी बढ़ गई हैं। अभी देखिए ये फ्लावर्स आने लगे हैं, और पानी हमने इसमें कल सुबह दिया था, अभी इसमें नमी है। पानी यदि आज इनको नहीं भी मिलेगा तो ये चल जाएंगे। ये क्योंकि मैं ऑर्गेनिक करती हूँ तो गार्डनिंग में विश्वास रखती हूँ, तो इसमें होता ये है कि रोज़ पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये मूली लगाई थी, देखिए मूली मूली लगाने के लिए आप अभी भी इसको मूली को लगा सकते हैं, तोरई मूली। ये पत्ती टूट गई मुझसे, इनको गहरे उसमें लगाएं। और ये देखिए इसमें भी पानी है, अभी नमी है, इसमें रोज़ पानी देने की ज़रूरत नहीं है। मूली गहरी गहरे कंटेनर में लगाएं, ये काफ़ी बड़ा है। पौधे ये अपने आप से उगे हैं। लास्ट ईयर के जो मूली के कुछ रह गए थे पौधे जिनको मैंने रिमूव नहीं किया था, तो ये वो हैं। ये है बैंगन। बैंगन को मैंने इकट्ठा लगा दिया था, अब इनको शिफ्ट करना है मुझे। ये बैंगन भी ग्रो हो गए हैं। साथ ही ये लगाए थे मैंने वाटरमेलन के सीड्स जो हमने घर पे खाए थे। अब हो गए तो अच्छी बात, नहीं तो कोई बात ही नहीं है। बस हमें इसका आइडिया तो हो गया कि ये ग्रो हो सकते हैं। और इसमें भी पानी है, काफ़ी पानी देने की ज़रूरत नहीं है। अभी ये देखिए तुलसी मैंने इनके बाज आसपास रखी हुई है और इसे मैं पिंच करती रहती हूँ, तो ये देखिए थोड़ी सी बुशी भी हो गई है, रिवाइव भी हो गई है। तो ये क्या है, सारे जितने कीड़े मकोड़े लगने होते हैं ये सारी तुलसी खींच लेती है। तो तुलसी आप लगा दीजिए या फिर गेंदे के पौधे आप लगा सकते हैं। तुलसी लगाने का फ़ायदा ये रहता है कि हम काढ़ा वगैरह पीते हैं तो काढ़े में इसकी पत्तियाँ तोड़ तोड़ कर यूज़ कर लेते हैं, तो ये बुशी भी होता जाता है। और तुलसी कभी मरती नहीं है। इसके पुराने यदा कदा यदि कहीं पर भी ऐसे छोटे छोटे ये फूल लगे होंगे ना इस तरीके के, देखिए फूल सूख जाते हैं, तो ये तो जिसके सारे झड़ गए हैं तो आप उसे डाल दीजिए, उसमें एक दो सीड्स तो रहते ही हैं। और ये देखिए ये करेले लगाए थे हमने, तो करेले में ये फूल आने लग गए हैं। नहीं ये तो <laughs> ये उसकी है बेल, वाटरमेलन की बेल है। और मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए करेले। आ, ऐसा कहते हैं कि करेलों को सबसे अलग लगाना चाहिए क्योंकि वो दूसरों में लिपट जाते हैं तो कड़वाहट आ जाती है। ये देखिए ये वाटरमेलन के पौधे, ये मुझे गमले से कंपोस्टिंग की थी जब मैंने, तो उससे स्वतः ही जो बीज गिरे थे लास्ट ईयर वो उग गए। और ये ककड़ी, ये देखिए ये है वाटरमेलन, ये एक फला, इसको हैंड पॉलिनेट किया था तो ये फला हुआ है। और ये देखिए ये हरी धनिया हमने लगाई थी। हरी धनिया एक बार मैं तोड़ के इसको इस्तेमाल कर चुकी हूँ, ये दूसरा और इसी में देखिए मूली उगी हुई है, वो आपको दिख रही होगी। मूली भी उगी हुई है और कुछ मैंने पालक भी लगाई है। ये देखिए, ये लौकी की सीडिंग की थी। तो लौकी में एक ही पौधा इसमें होगा और मैं दिखाऊँगी कुछ पालक भी उगी है। पालक हम इसको तोड़ लेंगे और बहुत ज़्यादा पानी तो मैं नहीं दे पाती हूँ पौधों में। ये देखिए, अभी भी इनमें सब में कल सुबह पानी डाला था, अभी नमी है क्योंकि एक तो ये शेड नेट के नीचे भी लगे हुए हैं, दूसरा ऑर्गेनिक मिट्टी है तो उसमें जब हम पत्तियों वगैरह की मल्चिंग करते हैं तो वो इसमें खाद का काम भी करती है, साथ में वो मॉइस्चर को जल्दी उड़ने नहीं देती, ट्रैप करती है। और मैं आपको एक चीज़ और, ये देखिए, ये पॉलीथीन में मैं जितना भी पत्ती वगैरह रहती है उसको सब समेट समेट के उसके ऊपर मिट्टी डाल के रखती जाती हूँ। तो ये कॉम्पोस्ट रेडी हो गया। बारिश के पहले इनको हटा के नहीं तो गमलों में रख लेंगे या फिर अभी जून में जो हम सब्जियाँ लगाएँगे। सब्जियाँ लगाने का मेरा उद्देश्य जो था वो ये था कि मैं आपको बताती, ये देखिए, ये कुछ पालक लगाई थी। तो हम बात कर रहे थे कि सब्जियाँ मैंने क्यों लगाना स्टार्ट किया। एक्चुअली में क्या हुआ, जब हमने इस समय टमाटर ख़रीदे तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो गए, लेकिन जब हम घर के उगे टमाटर हम इस्तेमाल करते थे वो एक वीक तक ख़राब नहीं होते थे। तो मुझे समझ में आया कि नहीं, ऑर्गेनिक जब हम घर में ग्रो करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छे से ग्रो, ज़्यादा अच्छे से मतलब उनकी शेल्फ़ लाइफ काफ़ी होती है और वो ज़्यादा समय तक हमारे पास बने रहते हैं, बजाय इसके कि जब आप बाहर से ख़रीदें क्योंकि उनके सारे केमिकल्स वाले होते हैं तो उनकी शेल्फ़ लाइफ ज़्यादा नहीं होती। तो ये देखिए, ये कुछ पालक के हैं पौधे और अब ये छोटे छोटे पत्ते हम इनके तोड़ लेंगे। इस मौसम में वैसे होते नहीं है। मेथी भी मैंने लगाई थी तो मेथी तो चिड़िया खा गई, पालक के कुछ ये दो चार पौधे उगे हुए। और ये देखिए, ये है लौकी का पौधा, ये साथ में ये मूली उगी है, ये भी सेल्फ सीडेड मूली है। जितना भी मूली का कचरा था मैंने सब इसमें दबा दिया और इसकी मिट्टी काफ़ी अच्छी देख रहे हैं आप, ये देखिए। तो और ये लगी हुई है मिर्च। मिर्च में देखिए, वैसे इस समय ये कांच के, ये मैंने प्याज के छिलके मैंने डाल रखे जिसमें कीड़े ना लगे, क्योंकि मिर्च में बहुत जल्दी, ये देख रहे हैं आप, ये बहुत जल्दी होता है इस तरीके से। और यहाँ बारह बजे के बाद की धूप आती है। जब फ्लावरिंग आती है उस समय मिर्च में हमें पानी कम देना चाहिए तो उसके फल बनने लगते हैं। मैं और आपको दिखाऊंगी आगे। शिमला मिर्च मेरे यहाँ मैंने लगाई थी ठंड में, तो उसमें दो फल आए हैं। देखिए, एक गमले में मैंने मूली और लगा रखी है, मूली भी अच्छी हो रही है यहाँ पर। और खाद के तौर पर ये कुछ टमाटर भी मैंने लगा रखे हैं। अब इसमें फ्रूटिंग होगी कि नहीं मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन छाँव इनको मिलती है, थोड़ी थोड़ी धूप भी मिल जाती है। तो ये कुछ टमाटर हैं इसमें, अभी तक मैंने कोई फल, ये देखिए ये बड़ी मुश्किलों से इसमें एक फल बना है। अब ये हो ग्रो होगा कि नहीं ये भी मुझे पता नहीं, लेकिन मैं अपना काम करती हूँ खाद देने का। ये देखिए इसमें ये आ, ये नींबू के कुछ ऐसा लग रहा है उगे हुए हैं ये पौधे। ये भी कॉम्पोस्टिंग है। यहाँ पे टमाटर के पौधे थे ठंड में और इसको मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था तो ये बीज उग गए हैं। या तो या तो बेल के हैं ये या फिर नींबू के हैं, मैं आपको बताऊंगी फिर बाद में जब थोड़े से और बड़े हो जाएंगे। और ये देखिए ये मिर्च का पौधा अपने आप से ये ग्रो हुआ है। ये आ, मैंने बरबटी लगाई हुई थी, ठंड में लगाई थी, अभी तो काफ़ी अच्छी हो रही है। और इसमें हम तोड़ के इसको खा भी चुके हैं। ये इसके सीड्स, ये कुछ मैंने एक फली छोड़ दी थी सीडिंग के लिए, ये दो, तो ये भी ग्रो हो गई है। और कद्दू का मैंने कहीं पम्पकिन जिसको हम बोलते हैं, उसके भी हमने जब घर पे ग्रो हुआ था उसकी बेल सूख गई थी तो मैंने उसके भी सीड्स लगाए थे। ये देखिए ये सेकंड लॉट है और अभी जून जुलाई तक में हमें कद्दू इसमें से मिल जाएगा। तो इसके काफ़ी सारे पौधे हैं, देखिए तीन चार तो हैं इसमें। और मैंने धूप में रखा हुआ भी, कुछ समय बाद हम शेड नेट हटा देंगे इसमें से। और ये देखिए ये लीलियम का मैंने बल्ब नहीं हटाए थे तो ये फ्लावर उगा है लीलियम का। यहाँ हल्की फुल्की धूप आती रहती है। और ये मौसम्बी का पौधा है। मौसम्बी में अभी इसमें है कुछ फ्रूट्स हैं और छाँव में रखा हुआ था, हमने इसे कल ही धूप में शिफ्ट किया है तो इसमें कुछ दिख रहे हैं। ये देखिए एक ये, और ये संतरे का पौधा है, इसमें नई पत्तियां आ रही हैं, इसका मतलब है कि इसमें फल नहीं होगा। एक आध कहीं होगा, मैं आपको दिखाऊंगी यदि मुझे दिखेगा तो। एक संतरा इसमें लगा हुआ था, नहीं है शायद, वो गिर गया। ऐसे ही होता है ये नए नए जब हम लगाते हैं तो गार्डनिंग से ही हम सीखते जाते हैं। और आपको एक चीज़ और दिखाना चाहती हूँ मैं, ये देखिए ये है ब्रह्म कमल। ये ब्रह्म कमल में इस बार तीन कलियाँ आई हैं, एक तो ये है और ये देखिए एक आपको दिख रही है, ये एक मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखिए ये है, एक ये है, दूर से मैं दिखा नहीं पा रही हूँ प्रॉपरली, एक ये है और एक यहाँ किसी में है। तीन कलियाँ मैंने देखी हैं अपने इसमें, एक ये है देखिए ये। तो ये हमारे यहाँ जब से मैंने लगाया है तीन साल, और ये पहली बार अभी, और जिसको जिसको मैंने इसकी कटिंग दी है उनके यहाँ सबके यहाँ हो गई ये फ्लावरिंग, लेकिन मेरे यहाँ ये फर्स्ट टाइम हो रहा है। ये देखिए ये बेल मोगरा मैंने घर पे लगा कर रखा हुआ है, इसकी काफ़ी अच्छी बढ़वार है, इसमें काफ़ी फ्लावर्स मिल जाते हैं। आज मैं इनको तोड़ नहीं पाई, यहाँ वहाँ काफ़ी फैल रहा है। और इसकी खासियत ये रहती है कि शाम को सात से आठ बजे इसकी कलियाँ जो हैं वो खिल जाती है, रात भर रहती हैं, और सुबह सुबह तोड़ लो तो ठीक रहता है। और ये बारिश में भी ये फ्लावरिंग करता है। और ऐसे ही मैंने जूही का पौधा इसको ये रिपोर्ट किया तो इसमें भी देखिए फ्लावरिंग होने लग गई और ये अभी अच्छे से चल रहा है। देखिए काफ़ी सारे फ्लावर्स और इसकी भी काफ़ी खुशबू, इसे कई लोग जई भी बोलते हैं। ये देखिए हर इसमें काफ़ी सारी कलियां हैं।
इसमें काफ़ी सारी ब्रांचेस भी निकल आई हैं, अच्छे से हो भी रहा है ये। ये देखिए ये। अब इसे मुझे ट्रेल, ट्रेल्स इसको लगाना है तो मैं देखती हूँ जब भी मैं जो भी करूँगी तो मैं शेयर ज़रूर करूँगी। तो Friends, हम मिलते हैं फिर अगले नए टॉपिक के साथ में, अगले नए वीडियो में।